पुझ्य गुरुदेव के जीवन के प्रेरक्ट प्रसंग हम लोग देख रहे हैं गुरुदेव के जीवन को देखे तो उनमें अनेक गुण है और वो गुण समय समय पर प्रकट होते रहते हैं गुरुदेव के ब्रह्म ज्यानी थे आनंद स्वरूप थे इसलिए उनके व्यवहार में वो आनंद जलकता था प्रकट होते रहता था व्यक्त होते रहता था और इसलिए उनके सानिध्य में रहने से सारे दुख विश्मृत हो जाये करते थे एक बार जब वो विदेश से आये तो एरपोर्ट पर जो कस्टम डिपार्टमेंट होता है उसमें से जाना पड़ता है तो वहां पर उन्होंने आफिसर ने पूछा आप कुछ सामान तो नहीं लेके आये विदेश से तो गुरुदेव ने उसके कान में जाकर धीरे से बोला जो आफिसर था क्या कहा पूले में विदेश से लोगों के मन को चुरा के लेके आया लोगों के दिल को रुधय को आफिसर भी मुस्कुरा दिया और सही बात है पूछ्य गुरुदेव जहां भी जाते थे लोगों का दिल जीत लेते थे उनके प्रवचन इतने प्रभावी हुआ करते थे उनकी वानी में ओज था तेज था और साथ में विनोध हलका फुलका मजाक हास्य उसकारण से उनके प्रवचन कभी भी उबाव नहीं होते थे एक बार एक प्रवचन में कोई व्यक्ति आया और वो कम्यूनिस्ट विचारदारा का था जोर जोर से बोलने लगा कुछ कुछ गुरुदेव प्रवचन कर रहा है वो खड़े ओके बोल रहा है तीन-चार मिन्ट तक बोलते रहा है तो सारे आयोजक्त थे वो उसको कहने तके बाहर जाओ बाहर जाओ लेकिन गुरुदेव शान्त बैठे रहे गुरुदेव ने कहा तुमको जो भी पूछना है वो प्रवचन के बाद पूछना पहले प्रवचन सुन लो और जब उसने प्रवचन सुना प्रवचन के बाद शान्त बनो हो गया गुरुदेव का भगत ही बन गया सारे उसके प्रश्ण बिलीनों पए गुरुदेव हमेशा कहा करते थे कि किसी भी चीज का निशेद यदि आपको करना है तो पहले परिक्षन कीजिए ये विज्ञानिक पद्दत ये परिक्षन करके कुछ नहीं मिलता आपको तब आप कह दिजिए कि जो आपने कहा वो गलत है जूटा है हम उसको रिजेक्ट करते हैं कई लोग भगवत गीता उपनिश्द उसको सुने बिना ही कह देते हैं यह सब निरर्थक है गुर्देव के विनोत की और बात कहें आनंद की तो कि एक बार उनको हॉस्पिटल में कि एड़मिट किया गया तब यह ठीक नहीं थी तो सभी लोग हॉस्पिटल के जो नर्से से और जो स्थाफ है वो सब बहुत गंबीर चेहरे से उनका रख रखाओ कर रहे हैं गुरुदेव कहते हैं कि रोगी मैं हूं आप क्यों दुख्य हो रहे हैं आपके चेहरे पर हास से होना चीए मुस्कान होना चीए चेहरे पर मुस्कान रखके फिर सेवा की जीए देखो कितना अच्छा संदेश है मतलब स्वयम के कश्ट को भूलकर देखिए गुरुदेव दूसरों को आनंदित करने का प्रयत्न करते रहे काय वार उनके कई किस्षे आऊस्पिटल में भी वह विनोद कर रहे आप दिखे ब्रह्म में वह आनंद रूप है प्रोक्ल बोलने के लिए नहीं है जो उस आनंद रूप ब्रह्म में प्रतिश्टित हो गया उसके तो आनी से व्याओहर से वह आनंद प्रकट होना ही एक बार जब वो ब्रिटिश एयरवेस से यात्रा कर रहे थे यात्रा के बाद उतर रहे थे एयर होस्टेस ने कहा have a nice day अब आउपचारिक ये वचन होता है वाक्यों बोलते हैं सभी लोग गुरुदेव ने पलट के एक दम बोला how, कैसे एयर होस्टेस निरुत्तर होई हो ले यह तो नहीं मालूँ तो ऐसे उनकी जो प्रतिक्रिया है और बड़ी आनंद देने वाली एक बार किसी कारेकरम में एक मुख्याती थी थे उनका नाम था सी सुब्रमन्यम उनको बुलाए गया और उस मिशन के अध्यक्ष जो थे उनका नाम था ए सुब्रमन्यम दाये साइड बेठे हैं और बीच में गुरु देव जब गुरुदेव के बाशन का रिटाया वक्ताय समय आया तो गुरुदेव ने एक मेसेज दिया लोग पूछते संदेश में तो यह सुब्रमन्यम एक साइड है सी सुब्रमन्यम दूसरी साइड है गुरुदेव ने का भी सुब्रमन्यम अब देखो इसमें दो बातों मतलब ए और सी है तो बीच में भी होना चाहिए और उसका गंबीर रत क्या है बी सुब्रमन्यम भगवान की तरह हो सुब्रमन्यम कार्थिके भगवान का ना है उनके जैसा दिव्यत्व में हो यही मेसेज है तो इसको प्रेजन्स आप मैं हाजिरी जवाब कुछ प्रसंग में इस तरह से कुछ बोलना की लोगों के चेरे पर हासी आया जाए एक बार एक लड़के ने पूछा बड़ा लिखा लड़का था गुरुदेव आप इतने पढ़े लिखे इतने इंग्लिश में एमे किया और यह आपने दुनिया क्यों छोड़ दी यह सन्यास ले लिया अब वह लड़का चूइंगम खा रहा था और यह प्रश्ण पूछ रहा था कि चूइंगम खाते खाते तो गुरुदेव ने उसको उत्तर दिया या उससे कहा कि यह मूह में चूइंगम कब तक खाते रहे तो मैं प्रश्ण कर रहा हूं आप पूछ रहे हैं नहीं उत्तर तो दिजिए भले इसमें जब तक टेस्ट आ रहा है रस आ रहा है तब तक तो मैं इसको खाऊंगा उसका ठुक दूंगा गुरुदेव ने कहा दुनिया भी मैंने अनुभव की और जो उसमें रस नहीं मिला और उससे ज्यादा रसीली चीज़ मिल गई तो छोड़ दिया पस्तम गीता का एक श्लोक है उसमें आता है परम दृष्टवा निवर्तते जब उनको ज्यादा आनंददाई चीज मिलती ह गुरुदेव ने कितना अच्छा उधारण दिया उसी के मुख में जो चुविंगम था उसी को उधारण में विद्वान लोग इस तरह कितने बुद्धिवान होते हैं और सामने वाले को इस तरह उत्तर देते हैं कि वह हमेशा के लिए उनके मन में टंकित हो जाता है अंकित हो जाता है हमेशा याद रहता है गुरुदेव किसी से दो मिनिट भी मिलते थे लेकिन सो प्रतिशत मिलते थे जीवन भर लोगों को उनकी स्मूर्थी उन्होंने जो कहा वियाद रहता था लोग कहते हैं अभी भी उन्होंने कह वे वाक्य कान में गूचते हैं ऐसे प्रभावी ओजस्वी तेजस्वी गुरुदेव को हम रणाम करते हैं हरियो झाल